हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है mind boosting classes पर। इस वीडियो में हम कक्षा 7 हिंदी की पाठ्यपुस्तक वसंत से पाठ 11 रहीम के दोहे देखने वाले हैं। ये जो जितने भी दोहे दिए गए हैं इनको मैं समझाऊंगी इस वीडियो में। तो चलिए पहला दोहा देखते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। तो पहला जो दोहा है यहाँ पर पढ़ेंगे इसको हम। कही रहीम संपत्ति सगे बनत बहुत बहुरीत, विपत्ति कसौटी जे कसे तेई सांचे मीत। तो इसका मतलब तो समझते हैं, लेकिन उससे पहले जो इसमें कठिन शब्द है ना, या फिर जो शब्दार्थ हैं, ये जो शब्द दिए गए हैं उन सबके अर्थ समझेंगे कि रहीम क्या कहते हैं। संपत्ति सगे बनत बहुत बहुरीत, तो कही का अर्थ यहाँ पर है कहना, ठीक है। कबीर जो है कहते हैं, और संपत्ति यानी जब हमारे पास पैसे होते हैं तो सगे का मतलब सगे संबंधी रिश्तेदार, ठीक है। बनत यानी बनना, तो जब हमारे पास संपत्ति होती है तो सगे संबंधी सब हमारे करीब आते हैं, बहुत बनते भी हैं। बहु यानी बहुत या फिर सारे, अधिक। रीति यानी रीति रिवाज। विपत्ति कसौटी मुसीबत के समय, लेकिन विपत्ति के समय, मुसीबत के समय क्या होता है, केसे कसे, सॉरी कसे मतलब काम आना, सोई वही, सांचे सच्चा, मीत मित्र, ठीक है। तो मुसीबत के समय जो काम आए वही हमारा सच्चा मित्र होता है। तो विपत्ति का अर्थ है मुसीबत के समय, कसे ठीक है काम आना, मुसीबत के समय काम आना, सोई यानी वही, साचे मीत सच्चा मित्र है। तो इस ये जो आपका है, ये जो दोहा है, इसका क्या अर्थ है देखो, कही रहीम संपत्ति सके बनत बहु बहुत बहु रीत, तो बनत यानी बनते हैं, बहुत यानी बहुत सारे, रीत ठीक है रीति रिवाज। विपत्ति कसौटी जेस कसे तेई साचे मीत, विपत्ति यानी मुसीबत के समय जो जे कसे यानी कसे मतलब जो काम आए, तेई साचे मीत यानी वही हमारे सच्चे मित्र होते हैं। तो इस दोहे का अर्थ हो गया, अर्थ आप लिखेंगे कि रहीम कहते हैं, अगर आप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं इन अर्थों को कि क्या अर्थ है इनका, जिससे आपको याद रहे। वैसे हर शब्द का जो कठिन शब्द थे उनका अर्थ तो हमने यहीं पर समझ लिए हैं। इस पूरे दोहे का यही अर्थ निकल करके आता है कि रहीम कहते हैं कि जब हमारे पास धन संपत्ति होती है तो हमारे बहुत से मित्र और संबंधी बन जाते हैं, है ना। परंतु जो व्यक्ति संकट के समय सहायता करता है वही सच्चा मित्र होता है, ठीक है। जब हम तरक्की कर रहे होते हैं या फिर हमारे पास बहुत धन संपत्ति होती है तब तो सभी मित्र बनना चाहेंगे, सभी सगे संबंधी पास आएंगे, लेकिन जब हम अपनी मुसीबत के समय होते हैं, ठीक है, तब जो हमारी सहायता करता है ना वही हमारा सच्चा मित्र होता है। भावार्थ देखिए, भावार्थ यही है कि सच्चा मित्र वही है जो मुसीबत में आपका साथ ना छोड़े, यही इसका भावार्थ निकल करके आता है। तो ये हमारा दोहा एक था, पहला दोहा ये था। अब दूसरे दोहे को देखते हैं।
देखिए, जाल परे जल जात बही, तजी मीनन को मोह, रहीमन मछली नीर को ताऊ न छाण छोह। तो इसमें मछली और जल इनके बीच प्रेम दिखाया गया है। देखिए कि मछली और जल जो है इनके बीच बताया गया जाल परे जल जात बही तीज मीनन को मोह। तो सबसे पहले पूरा जो ये आपका दोहा है इसके जो कठिन शब्द हैं उनके अर्थ देखते हैं। तो देखिए, जाल परे जल जात बही, बही का मतलब बह जाना, तजी मीनन को मोह, तजी का मतलब होता है त्याग करना और मीनन मतलब मछली, को मोह यानी प्यार या फिर प्रेम, ठीक है। रहीमन मछली नीर को, मछली यानी मछली हो गई, ठीक है। नीर को, नीर का मतलब आपको पता ही होगा पा, पानी या जल, उसी को नीर कहा जाता है। ताऊ ना छाणती छो, ताऊ मतलब तब भी, ठीक है, ताऊ का मतलब होता है तब भी या फिर तथापि, ना छाणती छो, छो का मतलब प्रेम, स्नेह, कृपा या दया। तो ये तो कठिन शब्द हो गए। अब इसका मतलब क्या निकल कर आया है कि देखो, जाल परे जल जात बही, यानी इस दोहे में कवि ने जल के प्रति मछली के गहरे प्रेम के बारे में बताया है। देखिए, इस दोहे में कवि ने जल के प्रति मछली के गहरे प्रेम के बारे में बताया है। मछली जल से प्रेम करती है पर जल मछली से प्रेम नहीं करता। कैसे? अब देखो, रहीमन रहीम कहते हैं कि जब मछली पकड़ने के लिए जाल को जल में डाला जाता है, मछली जब पकड़ते हैं मछुआरे, तो हम जो है जाल को क्या करते हैं, जल में डालते हैं और जाल में जो है मछली फंस जाती है। तो मछलियों के प्रति मोह को छोड़कर जल शीघ्र ही जल से बह जाता है। अब आप जाल को डालोगे ना, शीघ्र ही जाल से बह जाता है। अब देखो, जाल में फंसेगी मछली, ठीक है, लेकिन जो पानी है वो जाल में से निकल करके चला जाएगा। यानी देखो क्या किया जल ने, क्या किया, मछलियों के प्रति मोह को छोड़कर जल शीघ्र ही जाल से बह जाता है, ठीक है। लेकिन मछलियां क्या हैं, मछलियां जल के प्रति अपने प्रेम को कभी खत्म नहीं कर पाती, वे जल से अलग होते ही तड़प तड़प कर मर जाती हैं। तो वो जैसे ही आप जाल डालकर मछली को निकालोगे, अब जल ने उसका साथ छोड़ दिया क्योंकि जल जो है जाल में से बह करके निकल गया, लेकिन मछली जाल में फंस करके रह गई और मछली जैसे ही जल से अलग हुई वो तड़प तड़प के मर जाती है। जल से निकलते ही मछली मर जाती है क्योंकि जल के बिना तो मछली ज़िंदा रह ही नहीं सकती। तो इसका भावार्थ यही निकल के आता है कि सच्चा प्रेम वही है जो किसी भी स्थिति में आपको त्याग ना करे, आपका त्याग ना करे और अंत तक आपके लिए ही जिए और आपके बिना प्राण तक त्याग दे। जैसे मछली और जल का यहाँ उदाहरण दिया गया है, मछली का दिया गया है कि मछली जो है जल के प्रति मछली का काफ़ी गहरा प्रेम है, उसके बारे में इस दोहे में रहीमन जी ने बताया है, रहीम जी ने बताया है, ठीक है। तो ये आपका दूसरा दोहा था। इसके बाद देखते हैं तीसरा दोहा। तरुवर फल नहीं खात है, सरवर पियत न पान, कही रहीम पर काज हित, संपत्ति संचही सुजान। इसका अर्थ क्या है, इसके कठिन शब्द देखेंगे पहले।
तो देखो इसमें तरुवर का मतलब होता है वृक्ष या फिर पेड़, ठीक है। फल नहीं खाते हैं, खात का मतलब खाना। सरवर पियत ना पान, सरवर का मतलब होता है नदी या फिर तालाब, पियत यानी मतलब पीना, ठीक है ना, पान, पान यानी पानी हो गया। उसके बाद पान यानी पानी। उसके बाद कही रहीम पर काज हित, पर काज, काज का मतलब होता है काम करना, प्रयोजन कार्य, काज का मतलब काम करना ही होता है, ठीक है, काम करना, ठीक है। उसके बाद परकाज हित, हित का मतलब भलाई के लिए, उपकार, कल्याण, मंगल, ठीक है, सब एक ही अर्थ है इनका। हित का मतलब भलाई हो गया। संपत्ति संचही सुजान, ठीक है, संचही का मतलब संचित किया हुआ या फिर इकट्ठा किया हुआ, संचही सुजान, सुजान का अर्थ है सज्जन या फिर अच्छे व्यक्ति, ठीक है। तो ये तो इसके कठिन शब्द हो गए। अब इस पूरे दोहे का अर्थ क्या निकल करके आता है देखेंगे हम लोग। तो देखो वे कहते हैं कि जिस प्रकार रहीम जी कहते हैं कि जिस प्रकार वृक्ष स्वयं फल नहीं खाते हैं, सरोवर स्वयं पानी नहीं पीते, ठीक उसी प्रकार सज्जन व्यक्ति धन का संचय खुद के लिए ना कर कर परोपकार के लिए करता है। कि देखो वे कहते हैं, रहीम जी कहते हैं कि जिस प्रकार वृक्ष जो है स्वयं फल नहीं खाते, तरुवर फल नहीं खाते हैं, यहाँ तरुवर का अर्थ होता है वृक्ष, तो तरुवर फल नहीं खाते हैं, वो खुद अपना वृक्ष जो है स्वयं फल नहीं खाता, दूसरों को देता है। सरोवर स्वयं पानी नहीं पीते, सरोवर पियत न पान, कि सरोवर अपना पानी खुद नहीं पीता। इसी प्रकार कही रहीम यानी रहीम जी कहते हैं परकाज हित संपत्ति संचय ही सुजान, कि देखो इसी प्रकार जो सज्जन व्यक्ति होते हैं ना, वो अपने धन का संचय खुद के लिए ना करके परोपकार के लिए करते हैं। इसका भावार्थ निकल करके आता है, हमें अपनी धन संपत्ति का प्रयोग केवल अपने लिए ही नहीं बल्कि समाज के कल्याण के लिए भी करना चाहिए, तभी समाज का चहुमुखी विकास संभव है, ठीक है। और उदाहरण के लिए हमारे वृक्ष हो गया कि भाई जैसे वृक्ष अपना फल खुद नहीं खाता, सरोवर अपना जो पानी है सरोवर अपना पानी खुद नहीं पीता, ठीक उसी प्रकार जो एक सज्जन व्यक्ति है ना, वो धन का इस्तेमाल खुद के लिए नहीं करके दूसरों के लिए करता है, समाज के लिए करता है, समाज के कल्याण के लिए करता है। ये हमारा दोहा था। उसके बाद आगे जो नेक्स्ट है वो देखते हैं। तो ये हमने तीन दोहे देख लिए, अब हम देखेंगे अगला दोहा। ये देखिए, थोते बादर क्वार के ज्यूं रहीम गहरात, धनी पुरुष निर्धन भय करें पाछली बात। इसका देखो अर्थ हम देखते हैं, जो कठिन शब्द हैं उनके अर्थ शब्दार्थ देखते हैं। देखिए थोते बादर कुआर के ज्यों रहीम गहरात, तो थोते का अर्थ होता है निकम्मा या बेढंगा, बद्धा, जैसे यहाँ लिखा हुआ है बेढंगा आप कह सकते हो, थोता, ठीक है। थोते बादर कुआर के, बादर क्या मतलब बादल, बादर यानी बादल, क्लाउड्स जो होते हैं। कवार की, कवार जो है अश्विन का महीना होता है, बारिश का जो महीना होता है, अश्विन का मतलब जो महीना है उसको हम क्या क्वार कहते हैं।
ठीक है, तो जो सितंबर अक्टूबर सातवां जो माह होता है वो अश्विन का महीना होता है। ज्यों का मतलब होता है जैसे, ठीक है, गहरात का मतलब गरजना, धनी का मतलब होता है अमीर, धनी पुरुष निर्धन भय, निर्धन का मतलब गरीब हो जाना, पैसे खत्म हो जाना, है ना, निर्धन मतलब गरीब, भय का मतलब हो जाना, ठीक है। करें पैच पाछली बात, पाछली मतलब पिछली और करें का मतलब करते हैं, करना, ठीक है। तो होते बादल कुआर के ज्यों रहीम गहरात, धनी पुरुष निर्धन भय करें पाछली बात। तो देखो इसका अर्थ है कि इस दोहे में कवि ने कुआर मास के बादलों का वर्णन किया है कि कुआर का जो महीना होता है, अश्विन का जो महीना होता है, उसमें रवि रहीम कहते हैं कि कुआर मास में आकाश में बिना पानी के खाली बादल केवल गरजते हैं। तो बादल उस महीने में गरजते हैं, पानी नहीं आता, मतलब बारिश नहीं होती, बरसते नहीं, ठीक। उसी प्रकार धनी पुरुष गरीब हो जाने पर भी अपने सुख के दिनों की बातें याद करके घमंड भरी बातें बोलते रहते हैं। तो देखो क्या बोला है, एक और बार हम लोग पढ़ेंगे कि इस दोहे में कवि ने कुआर मास के बादलों का वर्णन किया है। रहीम कहते हैं कि कुआर मास में आकाश में बिना पानी के खाली बादल केवल गरजते हैं, बरसते नहीं हैं। ठीक उसी प्रकार जब धनी पुरुष गरीब हो जाता है ना, तो वो अपने सुख के दिनों की बातें याद करके घमंड भरी बातें बोलता है कि जब वो पहले धनी था तो अपने सुख की बातें याद करता है और अब की स्थिति में वो घमंड भरी बातें बोलता है। तो इसका भावार्थ यही निकल करके आता है कि सही समय पर ना किए गए काम का बाद में कोई मूल्य नहीं होता। अब वो बातें करेगा तो उसे कोई मूल्य नहीं है। तो सही समय पर सही काम कर देना चाहिए जिससे पहले कि समय बीत जाए, है ना। तो इसी वजह से सही समय पर ना किए गए काम का बाद में कोई मूल्य नहीं होता, यही भावार्थ है। तो ये इसके बाद एक हमारा लास्ट दोहा और रहता है। तो पांच दोहे हैं आपके इस पाठ में और ये आखिरी पांचवा दोहा दिया गया है। धरती की सी रीत है सीत घाम ओ मेह, जैसी परे सो सही रहे त्यों रहीम यह देह। तो धरती की सी रीत है, तो रीत का मतलब रिवाज, परंपरा, प्रथा, ठीक है। सी धरती की सी रीत है, धरती तो हमारी धरती आपको पता ही है, रीत मतलब प्रथा हो गई। शीत घाम ओ मेह, शीत का मतलब सहन शक्ति, घाम का मतलब सूर्य का प्रकाश, सहन शक्ति और सूर्य का प्रकाश, धूप, कष्ट, विपत्ति, वो घाम हो गया। मेह का मतलब होता है बादल या फिर वर्षा। जैसी परे सो सही रहे, तो सही मतलब सहन करना, त्यों रहीम यह देह, तो त्यों मतलब वैसे और देह का मतलब होता है शरीर। तो इस पूरे ये जो आपका दिया गया है दोहा, इसका अर्थ है रहीम कहते हैं कि शरीर की झेलने की रीति धरती के समान होनी चाहिए। जिस प्रकार धरती सर्दी, गर्मी और वर्षा के विपरीत स्थितियों को सहन कर लेती है, उसी प्रकार मनुष्य का शरीर भी ऐसा होना चाहिए जो जीवन में आने वाले सुख दुख की जैसी भी परिस्थितियां हों उनको सहन कर ले। तो देखो इसका क्या अर्थ है कि जैसे आप समझ ही गए होंगे कि देखो धरती की जो झेलने की रीति है वो कैसी है, जैसे धरती पर सर्दी, गर्मी, वर्षा, किस कैसी भी स्थिति आए, कैसा भी मौसम आए, धरती सहन कर लेती है। उसी प्रकार मनुष्य का शरीर भी ऐसा होना चाहिए कि जीवन में चाहे कितना भी दुख आए, कितना भी सुख आए, वो उसे सहन करने में उसकी शक्ति होनी चाहिए सहन करने की, ठीक है। उन्हें सहन कर ले, कैसी भी परिस्थितियाँ हों, कितना भी दुख का समय चल रहा हो, मनुष्य का शरीर भी ऐसा ही होना चाहिए जैसे धरती का है कि धरती वर्षा वर्षा का ऋतु हो, सर्दी हो, गर्मी हो, हर को सहन, हर चीज़ को सहन कर लेती है। तो हमें जीवन के किसी भी विपत्ति या मुसीबत से डरना नहीं चाहिए, क्योंकि जिस तरह भगवान ने प्रकृति को हर कष्ट से उभरना सिखाया है, ठीक है, उसी प्रकार भगवान ने जब हमें बनाया तो हमें भी सभी कष्टों को झेलने की शक्ति के साथ बनाया है। अंततः खुद को कमज़ोर नहीं समझना चाहिए, हमें समझना चाहिए कि हम हर चीज़ को झेल सकते हैं और हमेशा हमें एकदम पॉजिटिव रहना चाहिए, सकारात्मक सोचना चाहिए। तो भावार्थ ये हो गया, ठीक है। तो ये आपके पांचों दोहे थे अर्थ के साथ, और हर शब्द का अर्थ हमने जो है जाना है। तो आशा करती हूँ अच्छे से ये सारे दोहे आपको समझ आ गए होंगे। रहीम के दोहे थे, काफ़ी अच्छे थे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो और हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करो, जिससे और भी आपके जो फ्रेंड्स हैं वो समझ पाएँ इस चैप्टर को। और वीडियो को लाइक करना तो बिल्कुल ही मत भूलिएगा, जिससे हमें सपोर्ट मिल सके। और आप चैनल को सब्सक्राइब करके हम बेल आइकन ऑन कर सकते हो, जिससे हमारी हर वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you for watching.